गुड मॉर्निंग मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, स्वागत करती हूँ आप सभी लोगों का मेरी अपनी चैनल grahany garden blogs पर। दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मैं अपनी चैनल पर अपनी डेली रूटीन के कुछ ब्लॉग्स साथ में अपनी देसी वाली रेसिपीज आप लोगों से शेयर करते रहती हूँ। आज का वीडियो भी बहुत मज़ेदार होने वाला है, बीच में स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरा वीडियो समझ में आ सके। तो आज की जो हमारी मज़ेदार रेसिपी होने वाली है या कहिए हमारा जो ब्लॉग वीडियो होने वाला है वो आप लोगों को बहुत पसंद आने वाला है। अगर ये मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आता है तो आप मेरे चैनल पर जाकर सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, साथ में एक लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों, और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए आज का हम लोग मज़ेदार वीडियो शुरू करते हैं।
मेरी प्यारी सभी यूट्यूब फैमिली, आज मैं आप लोगों को चावल की नई रेसिपी बनाकर बताने वाली हूँ, बहुत ही आसान तरीके से। और मैं इस वीडियो में इतना सरल और आसान तरीके से शेयर करने वाली हूँ कि हर एक चीज़ आपको बारीकी से बताने वाली हूँ, जिसे देखने के बाद अगर आप पहली बार भी इस तरह की चावल की रेसिपी बनाने जा रहे हैं तो एक बार में ही परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हो जाएगी। बस वीडियो को एक बार आप पूरा देख लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए, बिल्कुल देसी तरीके से मैं समझाने वाली हूँ। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो कुछ न कुछ छूट जाएगा और फिर आपकी रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी बनाते हैं। दोस्तों ज़रूरी नहीं है कि हमें इंडिया गेट का ही चावल लेना है, जो हम लोग डेली चावल खाते हैं उसकी भी हम लोग इस तरह की रेसिपी बनाकर तैयार कर सकते हैं। मेरे पास में थोड़ा सा चावल बचा था इंडिया गेट का, अक्सर करके हम लोग पुलावा वगैरह बनाते हैं इस चावल से, तो लगभग एक कटोरी चावल बचा था, तो उसी की आज मैं रेसिपी बनाने जा रही हूँ। एकदम सबसे हटकर और नई रेसिपी है, वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए। तो देखिए हमने यहाँ पर एक कटोरी भी पूरा परफेक्ट नहीं है, लेकिन दो लोगों के लिए एक कटोरी चावल हमारा पर्याप्त हो जाता है। तो यहाँ हमने एक कटोरी चावल ले लिया है और साथ में इसमें हमें एक कटोरी मटर के दाने लगेंगे, जो कि अभी ठंडी का मौसम चल रहा है तो हरे हरे ताज़े मटर हमें आसानी से मिल जाते हैं। तो यहाँ मटर और चावल हमने दोनों एक एक कटोरी ले लिया है। अब दो गंजी में हमें गैस पर अलग अलग पानी रखना है। एक तरफ जो गंजी है उसमें आधा लीटर पानी और दूसरे तरफ गंजी है उसमें भी हमें आधा लीटर पानी डाल देना है। एक गंजी का पानी हमें उबाल आने देना है, मतलब उबलने देना है, और दूसरी गंजी का जो पानी है उसे हमें कुनकुना करना है। तो ये देखिए इस गंजी का पानी कुनकुना था तो इसमें मैंने डाल दिए हैं चावल। चावल डालने के बाद में इसे कम से कम तीस पैंतीस चालीस मिनट तक हमें इसे ढककर रखना है। दूसरे गंजी का पानी भी हमारा उबल चुका है, इसमें हमें डाल देना है मटर। मटर के दाने जब तक के हमारे ऊपर नहीं आएंगे तब तक हमें गैस चालू रखना है। जैसे ही पूरे मटर के दाने ऊपर आ जाएंगे पानी के ऊपर, तब हमें गैस बंद कर देना है और इसे भी हमें आधे घंटे के लिए लगभग ढककर रख देना है ताकि हमारे मटर और चावल दोनों अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब ये दोनों आधा घंटा इनको लगेगा मतलब सॉफ्ट होने के लिए। तब तक हम लोग देख लेते हैं कि इसमें हमें और कौन-कौन सी चीज़ की आवश्यकता पड़ेगी। इसके लिए मैंने कुछ मसाले तैयार किए हैं और साथ में यहाँ दो बड़े लंबे आकार में मैंने प्याज काट लिया है और तीन से चार पाँच हरी मिर्ची है और एक बड़ा सा टमाटर है, इसे काट कर रेडी कर लिया है। कुछ मसाले हैं जैसे कि हमारा एक तेज़पत्ता है, साथ में इसमें जीरा लिया है, कुछ काजू लिया है, सौंफ लिया है और इसमें लौंग लौंग काली मिर्च भी है हमारी चार पाँच, और साथ में बड़ी वाली इलायची, दालचीनी और छोटी वाली इलायची। आज इन्हीं मसालों के साथ में हमें ये तैयार करना है रेसिपी। तो आधा घंटा हमारा लगभग हो चुका है और जो गंजी में चावल रखा था वो चावल हम लोग देखेंगे कि एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं, मतलब टूटने लगते हैं। तो हमें एक प्लेट में आराम से निकाल कर रेडी कर लेना है, मतलब एक प्लेट में चावल निकाल कर हमें रख लेना है। चावल निकाल लेना है एक प्लेट में और जो मटर हमने रखे थे मटर को भी हमें एक प्लेट में निकाल कर रख लेना है। मतलब दा चावल और मटर दोनों अलग-अलग प्लेट में हमें निकाल कर रख लेना है। और उसके बाद में हम लोग चलेंगे सीधे गैस के पास में। तो दोस्तों आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। कढ़ाई में हमें एक चम्मच घी डालना है, छोटी चम्मच से ही लेना है, और एक चम्मच हमें डाल देना है इसमें तेल। दोनों को हमें थोड़ा गर्म होने देना है, जैसे हम लोग सब्जी बनाते हैं उसी प्रकार से हमें गर्म होने देना है। गर्म होने के बाद में हमें डाल देना है एक तेज़पत्ता, मतलब जो हमारे मसाले हैं वही हमें डालना है जो हमने पहले ही रेडी करके रखे हैं, जैसे कि हमारी काली मिर्च है, लौंग है, तेज़पत्ता है, दालचीनी है, इन सारे मसालों को डाल देना है और लगभग दो मिनट तक हमें इसे कम आंच पे ही भूनने देना है। दो मिनट तक हमें भून कर उसके बाद में हमने जो जीरा, और काजू और साथ में हमारा सौंफ है, उसे हमने अभी इसे ऐड नहीं किया है। अब दो मिनट के बाद में उसे भी हम इसमें इन मसालों के साथ में डाल देंगे। डालने के बाद में हम दो मिनट तक इसे भी अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए जीरा, काजू और सौंफ और साथ में हमने जो पहले मसाले डाले थे उसे भी हमें दो मिनट तक पकने देना है। और फिर हमें डाल देना है प्याज। प्याज हमने दो काटे हैं बड़े बड़े और पाँच से छः हमारी हरी मिर्ची है। इसे हमें थोड़ा सा सुनहरे होते तक, लाल होते तक प्याज को हमें भून लेना है। जब हमारा प्याज अच्छे से भून जाएगा उसके बाद में हमें टमाटर को डाल देना है। टमाटर को हमें पकते तक पकाना है, मतलब ऐसे ही मसाले तक, मतलब मसाले में हमें इसे पकाते रहना है। और एक चम्मच हमें इसमें ऐड कर देना है अदरक लहसुन का पेस्ट। हमने पहले अदरक लहसुन का पेस्ट तैयार नहीं किया था और ना ही हमने कलियाँ डाली है, बस इसमें हमें पेस्ट डाल देना है और इसे दो से तीन मिनट तक हमें अच्छे से पका लेना है। ढक देना है थोड़ी देर, मतलब दो तीन मिनट ढक देंगे तो जल्दी ये पक जाएगा। दो तीन मिनट होने के बाद में हमें इसमें नमक ऐड करना है अपने स्वाद के अनुसार और उसके बाद में इसे अच्छे से थोड़ा और मिक्स कर देना है। नमक डालने से हमारे जो टमाटर वगैरह है जल्दी और गल जाते हैं। पहले ही ऐड करना चाहिए लेकिन मैं बाद में ऐड कर रही हूँ। और इसमें एक चम्मच हमने लाल मिर्ची पाउडर डाल दिया है। थोड़ा सा अगर हमें चटपटा बनाना है इस रेसिपी को तो थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डालना है, अगर आप चाहे तो नहीं भी डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है। तो बस हमने लाल मिर्ची पाउडर डाल दिया है और इसमें हमने एक कटोरी डाल दिया है पानी। हमारा एक कटोरी मटर और एक कटोरी चावल है, तो दो कटोरी हमारा हो गया है चावल और मटर। तो हमें एक कटोरी ही पानी डालना है। अब इसमें हमें हल्दी पाउडर डाल देना है थोड़ा सा और इसे अच्छे से हमें पकने देना है, मतलब उबाल आने देना है। जैसे ही हमारा पानी उबाल आ जाएगा उसके बाद में हमें इसमें डाल देना है मटर को, क्योंकि हमारे मटर ऑलरेडी पके हुए हैं और चावल भी हमारे एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं, मतलब आधे पक चुके हैं। बस अब हमें इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद में पाँच मिनट तक, लगभग पाँच से छः या फिर दस भी हो सकता है, दस मिनट तक भी आप रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें। तो दस मिनट तक मान के चलिए हमें इसे कम आंच पे पकने देना है, ढककर पकने देना है। और जैसे ही दस मिनट हो जाएगा खोल कर हमें इसमें धनिया पत्ती डाल देना है और धनिया पत्ती डालने के बाद में फिर हमें इसे दो से तीन मिनट तक ढक देना है। ढकने के बाद में देखेंगे दोस्तों कि टेस्टी टेस्टी हमारे चावल का नमकीन यहाँ बनकर रेडी हो चुका है। चलिए, बहुत ही टेस्टी बना है आज का हमारा। एकदम कढ़ाई में वो हम लोग कभी-कभी पुलावा वगैरह, जैसे ये वेज पुलावा या कोई भी पुलावा अगर हम लोग बनाते हैं झटपट बनने वाला, अगर मान के चलिए कि जो पुलाव वगैरह हम लोग बनाते हैं तो दस मिनट में बनकर तैयार होता है। लेकिन ये छोटी सी एक ट्रिक अगर आप फॉलो कर लेते हैं कि गर्म पानी में चावल डाल देते हैं, मटर डाल देते हैं, तो हमारा दो मिनट में यहाँ पर नमकीन वाला चावल बनकर रेडी हो जाएगा। तो दोस्तों, आज की मेरी रेसिपी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए, और आप लोगों को पसंद आई है तो अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और दोस्तों, आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी ना जाए। Thank you.